असलाव अलेकुम फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब आज मैं बना रही हूँ बीफ का अजार उसके लिए आपको लेना है बीफ बीफ में अधरक लसुन का पेज्ट हल्दी नमक और सिरका दाल के थोड़ा सा पानी दाल के आपके इसको गुबालना है कुकर में जब उबलेगा तब अगर आपके बीफ में चर्बी है तो आपका तेल इसमें उड़ जाएगा तो ध्यान रखेगा अपने फेस पे सब तेल उड़ने मत दीजिए थोड़ा सा केरफुल से पकाईए अगर चर्बी है तवारना कोई प्रॉब्लम नहीं उसके बाद आप इसका एक पेस्ट बनाए कुछ इस तरह सा पेस्ट बन जाएगा उसके बाद आप यहां पे हारी मिर्च अद्रक और लसून उसके बाद करी पत्ता को भी कट करना होगा ठटकर के आप साइड बर रख दीजिए उसके बाद यहां पे आप बीफ का फ्राई किया हुआ तेल अगर बज गया है तो वही आप ले सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं यहां पे आपको दाला है जीरा और राय और जो आपका कटकिया हुआ अद्रक लसून और हरी मिर्च और करी पत्ता इनको अच्छे से आप पकाईए उसके बाद दालिएगा जो बनाया हुआ पेस्ट पेस्ट को दालने के बाद एक अलग सा आरोम आ जाएगा एक अलग सी खुश्बू आ जाएगी जो सिर्क्या की जब आ जाएगी तब आप दालिएगा उसमें बीफ और अच्छे से मिक्स करिएगा नमक चाहिए ताप टेस्ट करके यहां पे दाल सकते हैं उसके बाद आप अच्छे से मिक्स करिएगा जब भी आप यूज करेंगे आपके चीज याद रखनी होगी कि आपको इसमें गीला चमच नहीं दालना है चमच एकदम सूका हुआ दालना है तब आपका बीफ हमेशा भोट लॉंग टेम तक आ सकता है आप इसे नॉर्मल जैसे अच्छार आप यूज कर सकते हैं वैसे य क्वाबलम नहीं है ट्राइ कीजिएगा कमेंट भी देविए